बारत नेपाल सीमा पर तबाही मचाते हुए मोहना वा करनाली नदियों ने कटान कर्ष किसानों को बड़े नुकसान की तरफ भेज दिया है किसान आतिक संकट से गुजर रहे हैं ग्राम पंचायत खेरटिया जस नगर सूरत नगर गंगा नगर में नदी की विनाश लीला त्रीव गती से जारी है ग्राम सबा खेरटिया के मज़रा अनूप नगर में कुछ वर्ष पहले लगबग सौ परवार रहते थे वर्ष 2016 तक यहां पर रहरे सभी लोगों को नदी ने रौत रूप धारड कर पलायन करने को विवश कर दिया और इस मज़रे की लगबग एक हजार एकर भूमी को भी निकल कर किसानों की कमर तोड़ दी थी खरडिया में भी नदी का कटान तेज है पति दिन दरजनों मीटर कटान चल रहा है धान और गन्ने की लगी फसल नदी में समा गई है गराम सबा जंसनगर में भी नदी के किसानों की लहला हाथी फसलों पर ग्रहण लगना शुरू हो गया है कटान के बैसे किसान अपनी अधपकी फजल खुदी काट कर जानवरों को खिला रहे हैं किसान हरी राम चौहान, राम बिलास, हीरा लाल, गुफु गफुर, खूबलाल, शकील, राजा राम सहीर तमाम किसानों की जमीन कट रही है ग्राम पंचायत सूरत नगर का मजरा इधर नगर के किसान गुरुलाल सिंग वा उनके तीन भाईयों की दस एकट भूमी नदी में समा चुकी है किसान मोहन सिंग, काला सिंग की भी कई एकट भूमी कट चुकी है और इनका मकान कटान के मोहाने पर है मजरा चौगर्जी में भी नेपाली नदी करनाली कटान कर रही है कर दो कर दो कि एकान गुकी है